गुरुगणेशाभ्याम नमः। हमारे पुराणों के अनुसार कुछ नियम जिनका गृहस्थ व्यक्ति को अवश्य पालन करना चाहिए, उन्हें जरा देखते हैं। गृहस्थ इसलिए बताया गया है कि सन्यासियों के और ब्रह्मचारियों के नियम अलग हैं। विवाहित व्यक्ति जिसका अपना परिवार है, उसके लिए ये नियम है। इनका पालन करने से अभ्युदय होता है, जीवन में उन्नति होती है, समस्याएं कम होने लगती हैं, जीवन में शांति और खुशहाली आ जाती है, अध्यात्म में प्रगति होती है, मान सम्मान मिलने लगता है, भगवत कृपा बढ़ने लगती है। सूर्योदय से पहले उठिए। उठते ही सबसे पहले भगवान का स्मरण कीजिए। शौच स्नान द्वारा अपने आप को पवित्र करके ईश्वर की पूजा कीजिए। समय पर सात्विक भोजन कीजिए, दो बार या तीन बार जो भी है। बीच बीच में कुछ ना कुछ चबाते रहना अच्छा नहीं है। प्रातःकाल में घर के जो बुजुर्ग हैं उनको प्रणाम कीजिए। अपने आंख, कान जैसे इंद्रियों के ऊपर नियंत्रण रखिए। जहां इंद्रिय लेकर जाते हैं वहां मत जाइए। आंखों से क्या देखना है, कानों से क्या सुनना है, इसे आप ही को तय करना है। भद्रम कर्णेभिः शृणुयाम देवाः, कानों से अच्छी बातों को ही सुनिए, आंखों से अच्छे को ही देखिए। जीविका में छल कपट, बेईमानी, असत्य ये सब कभी नहीं होना चाहिए। पवित्र और शुद्ध जीविका को ही चुनिए, उसके द्वारा ही कमाइए। आप जो धन कमाकर घर में लाते हैं उसके ऊपर घर के सारे सदस्यों का एक जैसे अधिकार हो। पत्नी, माता, पिता, बच्चे, इन सबका, परिवार के सारे सदस्यों के साथ और रिश्तेदारों के साथ आदर के साथ व्यवहार कीजिए। घर में अतिथि का आना आपका सौभाग्य है। अतिथियों को भगवान भेजते हैं ताकि आप उनके द्वारा उनका सत्कार करके पुण्य कमा सकें। अपनी क्षमता के अनुसार दान देते रहिए, मुख्यतया अन्नदान। भूखे को खिलाइए, अमीर हो या गरीब कोई फर्क नहीं पड़ता। पड़ोसियों की सेवा कीजिए, अपने इलाके के लोगों की सेवा कीजिए, पेड़ पौधों की सेवा कीजिए, जानवरों की सेवा कीजिए। हर कर्म मन लगाकर, ध्यान लगाकर प्यार से कीजिए। अपने घर के अड़ोस पड़ोस को साफ रखिए। किसी का अपमान मत कीजिए, किसी को दुख मत पहुंचाइए, किसी के मन में भय या उद्वेग पैदा मत कीजिए। समाज की स्थिरता और प्रतिष्ठा को भंग करने जैसा कोई भी काम मत कीजिए। विनय के साथ व्यवहार कीजिए। मन, वचन और शरीर को पवित्र रखिए। जो कुछ भी करोगे ये भगवान का नाटक है, मैं सिर्फ उसमें एक पात्र की भूमिका निभा रहा हूं, इस भाव से कीजिए। विलासिता को त्याग दीजिए। कमाई में भी अपने लिए सबसे कम खर्चा कीजिए।
आत्मनिर्भर होकर जीवन बिताइए। अपने जीवन का भार दूसरों के कंधों पर मत डालिए। घर में हुक्म मत चलाइए, पानी लेकर आओ, ये करो, वो करो, ऐसा हुक्म मत चलाइए। जितना हो सके अपने कार्यों को खुद कीजिए। अन्याय द्वारा अर्जित धन को कभी भी घर के अंदर मत आने दीजिए। ये पैसा ही बीमारी, कलह, खतरा, भय ऐसे रूप बदल देता है। जीवन का लक्ष्य भोग नहीं है, आध्यात्मिक प्रगति है, भगवत प्राप्ति है। इसे बार बार अपने आप को बताते रहिए। महिलाओं के स्थान जहां उनका एकांत हो, जैसे उनके लिए बना हुआ स्नान घाट, ऐसी जगहों पर मत जाइए। आप किसी के घर में जा रहे हो जहां स्त्रियां भी रहती हैं, अपने घर के स्त्रियों को जरूर बताते हुए जाइए। अगर आपके पैर किसी को लग जाएं या गलती से धक्का किसी को लग जाए तो उनसे क्षमा याचना कीजिए। अगर कोई रास्ता पूछ रहा है तो उसकी अवश्य सहायता कीजिए। जब सेवा करोगे या किसी की सहायता करोगे तो कभी ऐसा मत सोचना कि भविष्य में ये मेरा प्रत्युपकार करेगा। किसी की भी सेवा को भगवान की सेवा समझकर कीजिए। पूजा पाठ एकाग्र मन से एक स्थान पर बैठकर कीजिए। आप कहीं जा रहे हो जहां आपका सत्कार हो रहा है, आपके साथ और कोई भी आया है, इस पर ध्यान दीजिए कि आपके साथी को भी वही सत्कार मिल रहा है। हर कार्य को ईश्वर में समर्पण बुद्धि से कीजिए कि मैं अपना नहीं भगवान का कार्य कर रहा हूं, अपने लिए नहीं भगवान के लिए कर रहा हूं। इन नियमों का पालन करेंगे तो जीवन में प्रगति होगी। हरि ओम।
यज्ञो हि श्रेष्ठतमम् कर्म।